बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। आप सब सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजमान शोभायमान धाम धनी प्राण प्रियतम हे प्रियम, आपके नूरी कोमल चरणारविंद में कोटान कोट प्रणाम जी। डे 175, एक सौ पिचहत्तरवां दिन श्री बीतक साहिब चर्चा। तहाँ आए बैठ के बड़ी करी मसलहत। कौन से आपस में विचार विमर्श मसलहत करी, ये देखिए सुंदर साथ जी, ये क्या क्या मसलहत में क्या क्या शामिल हो रहे हैं ये जरूर देखिएगा। आसपास कितना एक एक पेड़ लगाना पड़ता है, ये एक एक एलिमेंट उठा के लाना पड़ता है सुंदर साथ जी, तब ये बनता है। ये ग्रास पूरी नहीं मिल पाती है, टुकड़ों टुकड़ों में घास को भी लाना पड़ता है यहाँ पे। और देखिए सुंदर साथ बनाए हैं यहाँ पे, कैसे खड़े होके यहाँ पे मसलहत कर रहे हैं। श्री जी दर्शाने की बहुत सुंदर कोशिश की गई। और ये देखिए कितनी किताबें लेके खड़ा हुआ सुंदर साथ, एक एक माइन्यूट डिटेलिंग का जो ध्यान रखा जाता है। श्री जी के पास देखिए कितनी किताबें रखने की इधर बहुत सुंदर प्रयास, चाहे फूल हो पत्ते हो, सब मेरे श्री जी के चरणों में नमन करते हुए। ये देखिए क्षत्रिय की हवेली में रुके हुए हैं। अब आया बखत रहनीय का, ये सबसे विचार पूछा है, ये रहनी का वक्त क्यों लिखा है। ये सुंदर साथ को देखिए कैसी कैसी सेवा करता हुआ, कोई दूध उड़ेलता हुआ, कोई ईंटें बनाता हुआ, कोई बुक्स लिखता हुआ। और ये देखिए कैसी कैसी सेवाएं, हर प्रकार की सेवा, जहां 500 से ज्यादा सुंदर साथ ठहरे होंगे, कितनी सेवाएं वहां होती होंगी। पूछा विचार सबको, कहा करना अब इत। औरंगजेब को संदेशा देने के लिए श्री जी जिनको सब पता है वो भी सुंदर साथ से पूछ रहे हैं, बताइए, एडवाइस कीजिए सुंदर साथ जी, अब करना क्या है। इतने प्यारे अक्षरातीत हैं, सब अंदर पता है उनको, एवरीथिंग इज क्रिस्टल क्लियर कि आगे क्या होने वाला है, पर फिर भी सुंदर साथ को शोभा देनी है, उनके मुख से भी कहलवाना है कि श्री जी आइए ऐसे कर लेते हैं, नहीं ऐसे कर लेते हैं, ये करना बहुत अच्छा रहेगा, इसको उर्दू या फारसी में ट्रांसलेट करवा लेते हैं। ये देखिए अति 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 सुंदर सेवा। सुंदर साथ जी सच बताऊं, बीतक साहब तो आधा घंटा या फिर एक घंटा होती है, इनको बनाने में कितना समय लग जाता है, ये इसको हल्के में मत लीजिएगा। बहुत प्यारी सेवा, चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। एक बार पूरी तरह से निहार लीजिए। आइए चलते हैं अति सुंदर वाणी गायन, कल्पना सोनी जी, ऑस्ट्रेलिया सुंदर साथ। हाँ जी प्रणाम जी। एक मिनट।
जी प्रणाम जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
जी।
मेरे साथ मेरी नीस भी है।
प्रणाम जी।
अरे वाह, प्रणाम जी बेटा, प्रणाम जी। आज मिलकर वाणी गायन होगा, अति सुंदर।
हाँ जी। <laughs>
जी।
बोले श्री Prannath प्यारे की जय।
Prannath प्यारे की जय।
आज मैं अम, संबंध मूल को वो वाला वाणी गायन करूंगी। सभी सुंदर साथ के चरणों में कोटान कोट प्रणाम। सनमंद मूल को मैं तो पापल छोड़ियो न जाए। सनमंद मूल को मैं तो पापल छोड़ियो न जाए। अब छल बल मोहे कहाँ करे, अब छल बल मोहे कहाँ करे, मोह आद थे दियो उड़ाए। सनमंद मूल को मैं तो पापल छोड़ियो न जाए। दर्द जो तेरे दुला कर डार्यो सब नास। आसन छोड़ी जीव को करने तुम विलास। सनमंद मूल को मैं तो पापल छोड़ियो न जाए। विरहन छोड़े जीव को जी आस भी पियो मिलन। पिया संग करे तो मिले सुहागिन। सनमंद मूल को मैं तो पापल छोड़ियो न जाए। सनमंद मूल को मैं तो पापल छोड़ियो न जाए। मैं तो अपना दे रही तुम ही राख्यो जीव। बल दे आप खड़ी करी कछु कारज अपने पीऊ। सनमंद मूल को मैं तो पाँव पल छोड़्यो न जाए। सनमंद मूल को मैं तो पाँव पल छोड़्यो न जाए। तुम आए सब आइया, दुख गया सब दूर। कहे महामति सुख क्यों कहूँ जो उदया मूल अंकुर। कहे महामति सुख क्यों कहूँ जो उदया मूल अंकुर। सनमंद मूल को मैं तो पाँव पल छोड़्यो न जाए। सनमंद मूल को मैं तो पाँव पल न जाए।
छोड़ियो
अब छल बल मोहि कहाँ करे, अब छल बल मोहि कहाँ करे, मोह आद थे दियो उड़ाए। सनमंद मूल को मैं तो पाँव पल छोड़्यो न जाए, मैं तो पाँव पल छोड़्यो न जाए। बोले Shri Prannath प्यारे की जय, सतगुरु महाराज की जय।
प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
बहुत सुंदर आपकी आवाज तो इतनी मीठी है ही, आपकी नीस की आवाज, इनका नाम क्या है कल्पना जी?
अ, वैसे उनका नाम श्रुति है, लेकिन सब लोग श्यामा बुलाते हैं।
अरे वाह, तो आज इंद्रावती तो आती हैं, आज श्यामा भी आ गई हैं। क्यों बहुत सुंदर, अति सुंदर बेटा, आपके चरणों में भी प्रणाम।
<laughs>
और बहुत अच्छा लगा, आज जोड़े पे जोड़ा ही आ रहा है शुरू से। अभी वहां जाते हुए जोड़ा मिला, अभी हमें ट्रेन में ये और एक जोड़ा प्यारा सखियों का आया, और अभी भी जोड़े में ही रिवीजन होगी आज। बहुत सुंदर, आप आते रहिएगा कल्पना भाभी, बहुत मीठा। प्रणाम।
प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
और आप दोनों, आप दोनों मिलकर भी ऑडियो बनाकर भी मुझे भेजिएगा, बहुत मीठी आवाज है, कहीं किसी सेवा में लगने वाली है वो। प्रणाम जी।
और प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
जी thank you बहुत Rajji का बहुत बहुत शुक्रिया, इतने प्यारे मीठे सुंदर साथ से देखिए दूर दूर बैठे भी मिलवाते जा रहे हैं। हमारे तो ये बहुत पास हैं, पर फिर भी देश विदेश के सुंदर साथ को आपस में मिलवाना ये पिया जी की मास्टर प्लानिंग नहीं तो और क्या है। प्रणाम जी। आइए चलते हैं अति सुंदर श्री बीतक साहब की ओर।
और एक बात और, आज पहली बार सुंदर साथ जी मैं दो मिनट मिल पाए बस, और मैं पीडीएफ पढ़ रही थी और श्री Krishna त्रिधा लीला से रिलेटेड याद नहीं रहता कुछ, पर नए नए विचार कुछ आते रहते हैं। एक नया विचार और आया था, वो भी मैं आपसे शेयर करना चाहूंगी आज, पर रिवीजन के दौरान करेंगे वो एक और विचार, और एक और चौपाई भी मिल गई, वो भी शेयर करेंगे और ये भी शेयर करेंगे जी। आइए सुंदर साथ जी, देर ना करते हुए चलते हैं अति सुंदर टीका की ओर। आजकल तो जितने भी सुंदर साथ चौपाइयां भी फॉरवर्ड हो रही हैं ना सुंदर साथ जी, श्री Krishna त्रिधा लीला से रिलेटेड ही हो रही हैं। देखकर बड़ा बहुत खुशी होती है कि समाज में हर तरफ श्री Krishna त्रिधा लीला की लहर सी छाई हुई है। चौपाइयां भी आती हैं तो जरासंध की, मथुरा की, बड़ा आनंद आता है देखकर। आइए चलते हैं। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमार। श्री महामति कहिए साथ जी, भया चर्चा का वक्त। अब तुम सुनियो चित्त दे, लाल आगे आ बैठे इन तखत, लाल आगे आ बैठे इन तखत। बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। और साथी कहते एक दिल्ली की बात हो रही है सुंदर साथ जी, आए के गए अपने घर, आए तो सही पर पुनः अपने घर जाकर रहने लगे, पर जो बात दिल को लग चुकी, आज भी सुंदर साथ ऐसे हैं, आए थे पर कोई ना कोई कारज कारण ऐसा बना। सुंदर साथ जी आए थे, वो ज़ूम मीटिंग में भी आए थे, पर कोई ना कोई पीछे से कारज कारण ऐसा बना कि उनको आने से रोका गया कि आपको नहीं जाना, पर बात ना छूटे दिल से। आज भी मैसेजेस आते रहते हैं कि छूटे नहीं छूट रहा है, अब सामने से नहीं आते तो छुप छुप के आ रहे हैं। सुंदर साथ जी रोका नहीं जा सकता किसी को भी, पिया की वाणी लेने से कोई नहीं रोक सकता, और वो भी आज के दौर में जहां की किसी स्थान विशेष पर जाना भी नहीं पड़ता, चुपचाप जूम में या यूट्यूब में बैठ जाया करते हैं। आज जो जो स्वामी जी के मुखारबिंद से चर्चा सुनना चाहते हैं उनको आज्ञा भी नहीं होती जाने की, पर फिर भी वो यूट्यूब पर बैठकर पूरा आनंद सतगुरु की वाणी का अपने अंदर उड़ेल लेते हैं, चुपचाप टीका का ऑर्डर देते हैं और घर में मंथन करना शुरू कर देते हैं। कोई किसी को नहीं रोक पाएगा।
बल रखिए सुंदर साथ जी, यदि परिस्थितियां अलाउ करती हैं या फिर थोड़ा सा जगह उनमें बनाई जा सकती है, नाम भी लेना शुरू कर दीजिए। यदि उनका टीका कहीं भी पिरो रहे हैं हम, जरूर उनको क्रेडिट दे दीजिए कि हमने ये लाइनें कहाँ से ली हैं। देखिए ऑनेस्टी से धनी कितने रीच जाते हैं, भर भर के मिलता है। बात ना छूटे दिल से, एक बार जिसके दिल में घर कर जाए उसके दिल से कोई नहीं निकाल सकता। रहे इस्लाम ऊपर, माया उसको पछाड़ नहीं सकती। घर जरूर जाना पड़ गया, पर उसी तरह पहले ही तरह की भावना, उनकी भावनाएं कोई नहीं निकाल सकता। सुंदर साथ जी, Prannath जी के प्रति, परम धाम के प्रति जो अटूट विश्वास आ जाता है उसको कोई कम नहीं कर पा रहा। केतेक मुनकर हुए, बहुत से सुंदर साथ के बीच में आके भी, बहुत से लोग लिखा है ये, बहुत से लोग सुंदर साथ के बीच में आकर भी निजानंद की राह को अपना नहीं सके, सो पैठ ना सके। इस्लाम हर एक के बस की बात है भी नहीं, जो मुंह नीचा करे साथ, इसलिए इस भूल के कारण अपना मुख नीचा किए रहे। और सुंदर साथ ने भी कोई ना कहे कलाम, स्वामी जी भी कहते हैं बहुत बार बहुत बार कर लिया तो ज्यादा सिर बहुत ज्यादा नहीं खपाना चाहिए, इससे अच्छा ऊर्जा वहां लगाइए। यहाँ एक वर्सेस हंड्रेड जो नए सुंदर साथ आ सकते हैं उन पे ऊर्जा लगाइए। जो पुराने अपने अंदर प्री अजम्पशंस लेकर बैठे हुए हैं कि हमें पूरा ज्ञान एक तन के थ्रू मिल चुका है, हमें और ज्ञान की जरूरत नहीं है, तो सुंदर साथ जी वाद विवाद में कभी नहीं पड़ना, किसी के साथ भी नहीं। इससे अच्छा जो नए सुंदर साथ आए हैं या भावी सुंदर साथ जो आ सकते हैं उन पर अपनी ऊर्जा लगाइए कि उनको कैसे धनी जी की मेहर से लाया जा सकता है। उतनी ही ऊर्जा में इधर सौ आ जाएंगे, वो एक भी नहीं बदलेंगे यदि उनका क्षण अभी नहीं आया है। और जब मूल स्वरूप की इच्छा में आ गया तो उनको आने से कोई रोक ही नहीं पाएगा। कोई दिन पीछे आया, कुछ दिन के बाद अटक से गोवर्धन भाई वापस लौट कर आ गए हैं। ये वही गोवर्धन भाई हैं सुंदर साथ जी जिन्होंने क्या कर लिया था। हाँ जी सुंदर साथ जी बताएंगे ये कौन से गोवर्धन भाई हैं, याद है आपको कौन से गोवर्धन भाई की ये बात हो रही है? वेरी गुड, अति सुंदर, ब्यूटीफुल, अरे वाह सुंदर साथ जी। किरण खुराना दीदी प्रणाम जी। अरे वाह, प्रफुल्ला बेन का भी हैंड रेज हुआ जी। हाँ जी किरण दीदी प्रणाम
मेरे को लगता है ये वही वाले गोवर्धन दास जी हैं जिन्होंने अ, उनको रेवा दास जी को मोहर दी थी।
जी। बिल्कुल सही, अति सुंदर, बिल्कुल।
या फिर
और और बताइए जी।
नहीं, वही जो सूरत में और जो उन्होंने पूरा खर्चा उठा लिया था उनका, ये वही गोवर्धन।
हाँ जी, ये सेम ही है, ये बिल्कुल सेम है दोनों, जिन्होंने खर्चा उठाया और फिर मोहर भी दी थी। खर्चा उठाकर ही तो मोहर देंगे।
हाँ जी।
बहुत सुंदर, अति।
हाँ जी, हाँ।
हाँ जी किरण दीदी, ब्यूटीफुल। ये यहाँ की भी, इनकी भी, बीतक साहब की भी विकीपीडिया बनते जा रहे हो आप मेहर सागर से अब। बहुत सुंदर। तो ये कुछ दिनों के बाद ये अटक में रह गए थे, अटक गए थे, तो अभी अटक से वापस आए। देखो इनसे क्या क्या लिखवाया हुआ है करवाना पिया जी ने। लाल दरवाजे आए रहा। लाल दरवाजे जब पहुंचे हैं तो कल हमने लाल दरवाजे का भी थोड़ा सा थंबनेल में भी वर्णन देखा था। लाल दरवाजे जब आए गंगा राम की दुकान पे, अब ये गंगा राम जी भी बड़े इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इनका नाम भी विशेष मोमिनों में आने वाला है। तो ये बात को ध्यान रखिएगा कि इनकी जागनी की तरफ ये अग्रसर कैसे हुए हैं। गोवर्धन भाई आए हैं और दिल्ली में लाल दरवाजे मोहल्ले में गंगा राम की दुकान में ठहर गए हैं। ये आकर यहाँ से इनकी शुरुआत होती है, कड़ी बन जाते हैं गोवर्धन जी गंगा राम जी के लिए। तहां बचन Taartam के कहे जो गंगा राम, वहां गोवर्धन जी ने गंगा राम जी को Tartam ज्ञान की कुछ बातें कही। आशा जीत परबोधिया, आशा जीत की भी बहुत बड़ी इनकी भी भूमिका आने वाली है, ये एक वकील हैं तो इनकी भी बहुत बड़ी भूमिका आएगी। तो दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, गंगा राम जी भी और आशा जीत जी भी। हम भी इंपॉर्टेंट में बन जाएं, हम कब तक वैसे ही बने रहेंगे कि चलो ठीक है माया भी लेते रहें, ये भी लेते रहें, ये भी समेटते रहें, ये भी। हम भी सेवा में इंपॉर्टेंट बने सुंदर साथ जी। जहां सेवा मिले, जिस स्थान जिस सतगुरु के पास सेवा कभी ना खोइए सुंदर साथ जी, उसको करने की गोल्डन अपॉर्चुनिटी हमें माया में ही मिली हुई है। देखो योग माया में भी कुछ नहीं करना पड़ता, जाके हाथ कुछ करना नहीं पड़ता, वहां बना बनाया सब सामने आ जाता है और उसको कर लिया जाता है। उसको सेवा, सेवा वहां पर भी इतनी नहीं होती, परम धाम में भी नहीं, यहाँ मिलती है सेवा। आशा जीत परबोधिया, गोवर्धन जी आशा जीत जो को भी प्रबोध कर रहे हैं। तित पाया विश्राम, गंगाराम जी को भी Tartam ज्ञान की बातें कही, इसके अतिरिक्त उन्होंने आशाजीत वकील को भी प्रबोधित किया। उसने तित पाया विश्राम, उन्होंने बहुत विश्राम का अनुभव किया, बहुत अधिक आनंद आया उनको ये पार की लौकिक नहीं अलौकिक बातें सुनकर। किसको आनंद नहीं आएगा सुंदर साथ जी। स्वामी जी बहुत सुंदर कहते हैं हर बार, ज्ञान सबसे उच्च श्रेणी का हमारे पास है। किसी धर्म ग्रंथ में केवल गवाहियां जरूर लिखी गई हैं, पर किसी धर्म ग्रंथ में परम धाम के बारे में पूरी की पूरी परम धाम तो क्या उसकी मारिफत के भी अंदर जाकर डुबकी किसी धर्म ग्रंथ में नहीं लगवाई। तो सोचिए कैसा ज्ञान हमारी झोली में, हमारे हृदय की झोली में आकर मिला है हमको। पर स्वामी जी कहते हैं there is something, you know, हम प्रेजेंटेशन में अच्छे नहीं है, प्रेजेंट अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं। दुनिया को प्रेजेंटेशन चाहिए तो वो प्रेजेंटेशन कर कर के पूरी दुनिया तक लेकर जाना है इस ज्ञान को। हालांकि वो ये भी कहते हैं कि अभी जीव सृष्टि तक जाने का समय भी नहीं आया होगा, इसीलिए शायद प्रेजेंटेशन में कमी रह रही है। जिस दिन मूल स्वरूप के हृदय में आ गया कि ये रिसेगा, अब ये ज्ञान रिस रिस के सारी जीव सृष्टि तक भी फैलेगा, उस दिन presentation and everything will be fantastic और हर एक तक ये ज्ञान जरूर पहुंचेगा। पर अभी केवल मेरे लिए बता रहे हैं, ये सुंदर साथ जी सोचेंगे हमने ये मौका नहीं खोना कि मेरे पास समय नहीं है, स्वयं तो जागे हैं, धन की सेवा में आगे हैं। ये बहुत ध्यान रखना है सुंदर साथ जी। कभी-कभी हम सोचते हैं धन की सेवा देकर कर्तव्य की इति श्री हो गई, ऐसा नहीं होता है। गोवर्धन जी तन की सेवा भी करते हैं, धन की सेवा भी करते हैं। और यहाँ देखिए इसको आत्म की चितवन, चितवन करना आत्म की सेवा कही गई थी, और ये मन की सेवा है जो Taartam ज्ञान को बांटना है, ज्ञान को लेकर उसको बांटना मन की सेवा है। तो गोवर्धन जी ने हर प्रकार की सेवा की, ऐसा नहीं कि धन देता हूं तो चर्चा से क्या लेना देना, ना मुझे सुननी है, हमें थोड़ी ना सुनानी है, सतगुरु अपने आप सुना देंगे। हर सुंदर साथ को खड़े होना पड़ेगा, चाहे वो धन की सेवा देते हो ना देते हो, तन की सेवा देते हो ना देते हो, हर एक को हर एक सेवा में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। ऐसा नहीं तन की सेवा की और हम फ्री हो गए, ऐसा मैं कर चुकी हूँ सुंदर साथ जी, इसलिए आपको अपनी गलतियों से आपको बता रही हूँ, आप ये गलती मत करना, मैंने बहुत सारी की है। हमें लगता था आश्रम में सफाइयों की और ये और ये सारा दिन सेवा कर ली, चर्चा में क्यों बैठना है, क्या करना है करके बैठते भी थे तो इतने थके मांदे बैठते थे कि अंदर कुछ जाता ही नहीं था। सुंदर साथ जी, इक्वल इंपॉर्टेंस देनी है। ब्रह्म ज्ञान की बहुत बड़ी गरिमा है सुंदर साथ जी। सेवा रास्ता तो आसान बना देगी, पर पता ही नहीं जाना कैसे है उस रास्ते पे, किसको मिलने जाना है, कहाँ जाना है, किस रास्ते पे जाना है, ये तो पता ही नहीं है। तो रास्ता आसान बना के करेंगे क्या अगर चलेंगे ही नहीं उसके ऊपर तो। तो यहाँ पर बहुत प्यारी सिखापन हमें दे रहे हैं, मुझे दे रहे हैं। हर सुंदर साथ को ये सोचना है, जितना भी हमें आता हो उतना बांटना शुरू कीजिए। किसी से तो बात हो, होती होगी, किसी रिश्तेदार से, किसी संबंधी से, नहीं तो किसी ऐसे सुंदर साथ से जो नहीं सुनते हैं, उनको सुनाने की, प्यार से, उनको जबरदस्ती नहीं करना है सुंदर साथ जी। प्रेम से जो काम हो सकता है ना, जो काम चाबी कर सकती है वो हथौड़ा नहीं कर सकता। चाबी तालों को खोल सकती है, हथौड़ा उनको तोड़ देता है। हमें हथौड़ा नहीं बनना, हमें चाबी बनना है, प्रेम की चाबी बनना है, कुंजी बनना है सुंदर साथ जी। दिलों को तोड़ने वाला हथौड़ा हमें नहीं बनना, हथौड़े जैसे वचन हमें यूज नहीं करने, प्रयोग नहीं करने। और सुंदर साथ के लिए तो क्या, पूरे ब्रह्मांड के लिए हथौड़ा बनने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ब्रह्मांड में हथौड़े बहुत हैं, चाबियों की कमी है। इसलिए और हम, हम प्रेम की ध्वजाएं सुंदर साथ जी, हमें प्रेम रूपी कुंजी ही बनना है। यहाँ पे किसी सुंदर साथ से ना सहयोगिता में ना अपने मंदिर में किसी सुंदर साथ से एक वाक्य भी कड़वा बोल दिया, पूरा मिशन असफल हो गया, पूरा पर्पस फेल हो गया सुंदर साथ जी, अनसक्सेसफुल हो गया अनफॉर्चुनेटली। ये कभी नहीं करना, किसी का दिल नहीं दुखाना कभी भी, वो मंदिर तोड़ने के बराबर है। और सबको ज्ञान की, जितना आता हो उतने ज्ञान की सेवा करनी है। आशाजीत वकील को भी प्रबोधित किया, कितना आनंद दिया। ये मेन पर्पस लाइफ का बनाना है। बस मेरी इस एक्टिविटी से आनंद मिलेगा या नहीं, या दुख होगा, पहले तौल के वो एक्टिविटी करनी है। कोई सेवा भी करनी है, दुखी होके नहीं करनी सुंदर साथ जी, बेटर नॉट टू डू. अगर दुखी हैं मत कीजिए, प्लीज मत कीजिए। अगर खुशी और आनंद से सेवा करनी, क्योंकि आपको नहीं पता जिन जिन तक वो सेवा पहुँचने वाली है, आपकी वाइब्रेशन साथ में परोसी जाएँगी। यदि वो दुखी वाइब्रेशंस हैं तो वो सेवा दूर तक नहीं जा सकती। तो खुश होके कीजिए, आपको टाइमलाइन नहीं चाहिए, विदाउट टाइमलाइन कीजिए, अपनी टाइमलाइन खुद सेट कीजिए। हमारे तो सारे सुंदर साथ ऐसे हैं कि उनको बोला जाए एक महीने में देना तो वो दो दिन में करके आ जाते हैं। ऐसे प्यारे प्यारे सुंदर साथ, सारे सुंदर साथ हैप्पीली सेवा करें और आनंद देने के लिए, जैसे इन्होंने आशा जीत वकील को आनंद का अनुभव कराया, सब सुंदर साथ को आनंद ही आनंद मिले। ये माया बहुत है दुख देने के लिए, हम माया की तरफ से दज्जाल की सेना में खड़े होके सुंदर साथ को कभी दुख ना दें, मेहर की सेना में खड़े हो जाइए सुख देने के लिए सुंदर साथ जी। नैन सुख महाजन सो कहें वचन दो चार। गोवर्धन जी ने नैन सुख महाजन जी से भी Taartam ज्ञान की दो चार वचन कहे। दो चार सुकन पहले भी कहे जा चुके हैं, किसी को याद है सुंदर साथ जी?
बीतक साहब इस बार आप नोटिस कीजिएगा, जुलाई में श्री बीतक साहब होने वाली है, सबका नजरिया बदल जाना चाहिए श्री बीतक साहब को देखने का। और मुझे ऐसा लगता है इस बार हम जो सुनेंगे हर तरफ से बीतक साहब वो पॉजिटिवली सुनाई जाएगी और पॉजिटिविटी ही आएगी अंदर, चाहे कैरेक्टर जैसे भी रहे हों, चाहे पात्र जैसे भी रहे हों, उनमें से भी गुण ढूंढ कर लाए जाएंगे। और हम सब सुंदर साथ हर जहां जहां से बीतक साहब सुनेंगे वहां से गुण ही लेंगे जी। तो सुंदर साथ बता रहे दो चार सुकन नाम लेते ही याद आ जाता है कि ये किसको कहे गए थे। अरे पात्रों के नाम याद नहीं होते थे, विक्रम संवत नहीं पता होते थे, दो चार सुकन किसको पता होंगे, पर हमारे सुंदर साथ को पता है। शांति देवी जी प्रणाम जी, so proud of you सुंदर साथ जी। जी
प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी। भगवान रेवा दास को Shri Prannath जी दो एक सुकन बोले थे।
बिल्कुल सही, अति सुंदर, चरणों में कोटान कोट प्रणाम। ये मेरी ऐसी सखी है जो कि पिछली सहयोगिता में हॉस्पिटल में बैठी थी, पर इन्होंने अपनी बेटी को कहा बताना मत मैं हॉस्पिटल में हूँ, मेरा ऑपरेशन हुआ है, कहीं ऐसा ना हो कि मैं सहयोगिता में बैठने से वंचित कर दी जाऊं। ऐसी प्यारी सखी के चरणों में कुछ कुछ ऐसी बातें होती हैं जो विशेषण चौथे चरण में लगते हैं ना, कुछ कुछ ऐसे विशेषण होते हैं कभी नहीं भूलते, शायद ये तन छूट जाएगा तब भी ये बातें नहीं भूलेंगी। प्रणाम जी। गोवर्धन जी ने नैन सुख महाजन जी से भी Taartam ज्ञान के दो चार सुकन ही बहुत होते हैं। उन्होंने अपने मन में उन दो चार बातों को तिनने अपने दिल में किया बड़ा विचार, बड़ा दो चार शब्दों का ही कितना बड़ा विचार, बहुत अधिक गंभीर चिंतन किया। ये नैन सुख महाजन जी सिखा रहे हैं हमें कि दो चार सुकन सुन के भी कितना गंभीर विचार उस पे किया जा सकता है। केशव भट्ट जी, सुंदर साथ जी, केशव भट्ट जी से नहीं कहे थे उन्होंने, किससे? बिल्कुल सही कहा आपने, भगवान रेवादास जी से कहे थे। वो तो अंदर चिंतन करते रहे, पर वो चिंतन काम किसके आया? रेवादास जी, केशव भट्ट जी के काम आया, जिनको पूरे भी नहीं, दो चार भी नहीं बताया, उनको तो दो एक ही बताए गए थे कि इनकी वास्तविकता की साक्षी भी क्या है। कहते हैं वो साक्षी भी ढूंढने लगे कि ये एक्चुअली में सही भी है कि नहीं है, कि कहाँ कहाँ मुझे इसकी साक्षी भी मिल, मिल सकती है, प्रूफ कहाँ पे इसका मिल सकता है। इतना गंभीरता से विचार किया। बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। तो हम सुंदर साथ को भी ऐसे ही विचार करना है सुंदर साथ जी, हर एक सुकन पे, हर एक वचन पे। मैंने तो सुकन कभी शब्द ही नहीं सुना हुआ हिंदी में, इधर उधर कभी नहीं सुना। मेरी ब्रह्म वाणी में इतने प्यारे शब्द, बीतक साहब में इतने सुंदर शब्द आए हैं सुंदर साथ जी, वारी वारी। प्रणाम जी, प्रणाम जी। सभी सुंदर साथ जी साथ साथ में बहुत सारी गलतियां होती हैं, आप ठीक कर देते हैं और क्षमा भी कर देते हैं। Thank you सुंदर साथ जी, प्रणाम जी। एक बात।